तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो केन्या कबड्डी लीग है ना, इसका भाई जो छत्तीसवां मैच जो कि खेला जाएगा Kasarani Lions KC versus JKUAT Assassins KC के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको स्किप नहीं करना है, अदरवाइज भाई इसमें आपका ही लॉस होने वाला है। लेकिन अगर आप वीडियो को एंड तक देखोगे ना तो ईजिली आप इस मैच में काफ़ी शानदार विनिंग कर सकते हो। और इस मैच के लिए जो सबसे एक्साइटिंग चीज़ है वो क्या है कि भाई यहाँ पर 35 लाख रुपए की जीएल लगी हुई है। अब ये एक्साइटिंग क्यों है? क्योंकि भाई अभी तक जो केन्या कबड्डी लीग है ना, इसके 35 मैच हो चुके हैं भाई आज तक, ठीक है, लेकिन अभी तक 30 लाख से ऊपर की जीएल नहीं लगी थी। पहली बार भाई इस सीजन में यहाँ पर 35 लाख की जीएल लगी है, जो हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। जीएल में हम क्या रिजल्ट दे रहे हैं, जो लोग पहले से हमारे साथ जुड़े हुए हैं टेलीग्राम पर उन्हें पता होगा, जो नहीं जुड़े हैं ना भाई अभी के अभी जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि लगातार भाई डेली कम से कम एक मैच में आपके लिए जीएल में रैंक एक लेके आ रहा हूं और टॉप टेन में ऑलमोस्ट हर मैच में आपको लेके आ रहा हूं, ठीक है। और स्मॉल लीग में कोई अपने आसपास भी हो ना तो भाई आके बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं आपको तुरंत रिप्लाई करूंगा। और भाई पहली बात तो कोई है ही नहीं, ठीक है। दूसरी बात भाई रिजल्ट आप लोग देखो, टीम देखो, फिर डिसाइड करो। अब आप बोलोगे भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कैसे करना है, तो भाई इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा मेरे भाई, क्योंकि देखिए फाइनल टीम जो भी रहेगी टेलीग्राम पर मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो ग्रैंड लीग की टीम है ना, जो यहाँ पर छह जीएल की टीम मैं आपको देने की बात कर रहा हूँ, वो भी आपको भाई टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ये मान लीजिए कि आपके लिए सबसे प्रायोरिटी का काम है, क्योंकि देखिए अभी मैं आपको छह जीएल की टीम मान लो बना के दे भी दूँ तो उसमें दिक्कत क्या आएगी, उसमें दिक्कत ये आएगी कि अगर मान लो एक या दो ऐसे कोई कॉमन प्लेयर हुए जो आप मतलब मैं आपको अभी सभी टीम्स में उन दो प्लेयर्स को लेके दे दूंगा और वो प्लेयर मान लो खेलते ही नहीं दिखे आपको नेक्स्ट मैच में, तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसीलिए फाइनल जीएल की टीम है ना, छह जीएल की टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगी, बस आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा भाई। अब चलिए भाई बात करते हैं दोनों ही टीम्स की, क्या कुछ यहाँ पर पॉइंट्स टेबल में पोजीशन रही है। उससे पहले भाई यहाँ पर आप देख सकते हो स्मॉल लीग में आप स्मॉल लीग छोड़ो भाई, पहले जीएल देख लो यहाँ पर कितनी जीएल, मतलब सारे हमारे मेंबर्स ने कितनी जीएल विन की है। यहाँ पर आप देख सकते हो रैंक दो हमारी आई है, यहाँ पर रैंक एक हमारी आई है। यहाँ पर भाई आप देख सकते हो small league GL mini GL हर जगह आपके भाई ने झंडे गाड़ रखे हैं, ठीक है। रिजल्ट पहले देखना, बाद में आके भाई आप बताना, पहले आप यहाँ पर रिजल्ट देख लो। जीएल मिनी जीएल तो भाई हर मैच में आपका भाई लेके आ रहा है, ठीक है। बार बार बोल रहा हूं टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब यहां पर पॉइंट्स टेबल देख लेते हैं, तो भाई दोनों ही टीम्स है ना काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। कासारानी लोइंस की बात करें, जैकवात असैसिन्स की बात करें तो जैकवात असैसिन्स ने पांच मैच के पांच विन कर रखे हैं। वहीं अगर बात करें कसरानी लोइंस की तो चार के चार विन कर रखे हैं। वहीं अगर बात करें लॉस की तो दोनों ही टीम्स ने अभी तक एक भी मैच नहीं हारा है। अब चलिए भाई बात करते हैं स्टार्टिंग सेवन की, उसके बाद भाई मैं अभी आपको टीम भी बना के दिखाने वाला हूं। यहां से अगर बात करें भाई स्टार्टिंग सेवन की तो सबसे पहले भाई कसरानी लोयंस की बात करेंगे। तो चलिए भाई पहले बात कर लेते हैं कसरानी लोइंस की। यहाँ पर अगर बात करें तो आपको दिखेंगे एच सिमुयू जो कि लगातार अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। लास्ट मैच में देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो बारह टच पॉइंट, सात बोनस पॉइंट, इसके अलावा छः टैकल इन्होंने किए हुए हैं। वहीं अगर बात करें भाई एच जो एम एम ओमोलो है इनकी अगर बात करें तो इन्होंने भी लास्ट मैच में पाँच टैकल प्लस भाई यहाँ पर तीन टच पॉइंट निकाले, यानी कि भाई इनके जो प्लेयर्स हैं ना वो सारे मिलके काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। डी ओचेंग की बात करें लास्ट मैच में इन्होंने भाई तीन टच पॉइंट प्लस एक टैकल निकाला था, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा एम लुम्बा की बात करें तो जीएल मिनी जीएल में रोटेशन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। वहीं अगर यहाँ पर भाई बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो आर बोनीफेस आपको दिखेंगे जो लगातार अच्छा कर रहे हैं। लास्ट मैच में भी भाई आई फाइव कंप्लीट किया प्लस दो टच पॉइंट भी निकाले थे। इसके अलावा वानियोनी की बात करें तो भाई जीएल मिनी जीएल में रोटेशन के तौर पर काम आएंगे, स्मॉल लीग में आपको ट्राई नहीं करना है। बात करें रेडिंग सेक्शन में, यहाँ पर आपके लिए जेड ओडियम्बो ठीक ठाक प्लेयर रह सकते हैं, बीच बीच में रह के अच्छी परफॉर्मेंस दे देते हैं। कोई कोई मैच एवरेज भी जाता है तो जीएल मिनी जीएल में आप इन्हें सी वी सी भी ट्राई कीजिएगा, क्योंकि कोई कोई मैच इनका काफी खतरनाक भी जाता है, ठीक है। इसके अलावा ए नगुजरी की बात करें तो एक आधी जीएल में आप सिर्फ एज ए प्लेयर ट्राई कीजिएगा, सी वी सी मत बनाइएगा। अब यहां से बात करें भाई डिफेंस की तो बात करते हैं जैकवात सेक्शंस की टीम की, तो यहां पर जे किरागो आपको दिखेंगे जो है तो डिफेंस सेक्शन में लेकिन प्रॉपर ऑलराउंडर का काम करेंगे। पंद्रह रेड पॉइंट प्लस भाई यहाँ पर छह टैकल करके दिए हैं आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है। जे ओटेनो की बात करें अगेन बहुत ही शानदार प्लेयर है, लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। यहाँ पर आप देखिए हर मैच में आपको परफॉर्मेंस दिखेगी, मस्ट पिक रहेगा, जरूर से ट्राई कीजिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन में ए ओडियोर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, छह टच पॉइंट, तीन बोनस पॉइंट, दो टैकल इन्होंने किए हैं। इसके अलावा भाई यहाँ पर इससे पहले वाले मैच में भी लगातार मतलब हर मैच में अच्छी खासी परफॉर्मेंस दिखेगी। डी मबाई की बात करें तो अगेन भाई जीएल मिनी जीएल में एज ए रोटेशन रोटेशन वाले प्लेयर के तौर पर ट्राई कर सकते हो, मस्ट पिक मैं बिल्कुल नहीं बोलूंगा इन इस प्लेयर को, ठीक है। वहीं अगर बात करें भाई डी ओडियम्बो की, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी टीम में रहना चाहिए। लेफ्ट कॉर्नर खेलेगा प्लस भाई आपको लेफ्ट साइड से रेडिंग करता दिखेगा, बहुत ही ज्यादा शानदार प्लेयर है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आप इसे अपनी टीम में रख सकते हो। इवन भाई कैप्टनसी का सबसे सेफ ऑप्शन रहेगा। वहीं अगर बात करें एन अबुंगू की तो जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, अगर खेलता है तो भाई जरूर से आप इन्हें जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। बी ओचेंग की बात करें लास्ट मैच में खेले थे, दो टच पॉइंट एक बोनस पॉइंट, बेहतरीन प्लेयर है, रोटेशन के तौर पर आप ट्राई कर सकते हो। या स्मॉल लीग में आपको तब लेना जब आप पाँच दो का कॉम्बिनेशन बना रहे हो इन फेवर ऑफ जैकवात। अब चलिए भाई बात करते हैं टीम की। तो टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर जे किरागू इंपॉर्टेंट रहेंगे, एच सिमुयू इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसके अलावा भाई एम ओमलो और जे ओटेनो, ये चारों के चारों यहाँ से आपके लिए मस्ट टॉपिक रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपके लिए ए ओडोर इंपॉर्टेंट रहेंगे, वहीं आर बोनीफेस भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। बात करें अगर यहाँ पर रेडिंग सेक्शन की तो अब यहाँ से अगर आप चाहो तो अगर आपको जेड ओडीएम्बो ट्राई करना है ना तो भाई आप यहाँ से या तो जे ओटेनो पे रिस्क लीजिएगा या ऑलराउंडर सेक्शन में आर बोनीफेस पे, बट अभी के लिए मैं बोनीफेस के साथ जा रहा हूँ और मैं डी ओडीएम्बो को यहाँ से ले रहा हूँ। कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी यहाँ पर डी ओडियम्बो को देने वाला हूँ। वीसी की अगर बात करें तो जे किरागो को देने वाला हूँ। स्मॉल लीग की ऑलमोस्ट फाइनल टीम आपको दे दी है, फिर भी अगर इनमें से कोई प्लेयर नहीं खेलता या कोई और अच्छा प्लेयर खेलता है तो उन सभी चीज़ों की अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिया गया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।